1989 में उरेडा नाम की संस्था ने दरड़ा में सोलर प्लांट लगाया, जो महज 3 साल तक ही गांव को बिजली सप्लाई कर पाया। तब से सोलर प्लांट ठप पड़ा है। सरकार और उरेडा संस्था दोनों ही दरड़ा गांव में विद्युतीकरण कर पाने में असफल रही हैं। आपके समुदाय के लोगों की ओर से आप और आपके प्रधान की ओर से या बाकी लोगों की ओर से कोई अभी तक इसमें कोई प्रयास नहीं किया गया कि आप इतने समय से लाइट नहीं है?
सर प्रयास तो किए गए हैं, प्रयास तो अभी चले हुए हैं, लेकिन पहले से भी कई प्रधान बने हुए हैं जिनने अभी तक कोई काम नहीं किया है, यहाँ पे कुछ नहीं पूछा है। यहाँ रास्ते तक नहीं बने तो क्या विकास होगा गांव का सर?
बिजली नहीं होने से हर कोई परेशान है। बच्चे ठीक से पढ़ाई नहीं कर पाते हैं। चीड़ के छिलके जलाकर और केरोसिन लैंप जलाकर उनको पढ़ाई करनी होती है। 9वीं कक्षा का छात्र नरेंद्र अब गांव में सड़क और बिजली जैसी जरूरतों को प्राथमिक मानने लगा है।
सर ये प्लांट उरेडा 88 पे बना और 90 पे ख़त्म हो गया सर। इसकी कोई देख रेख ना होने के कारण, यहाँ के लोग जागरूक ना होने के कारण इसका रिपेयर नहीं हो पाया। और यहाँ लाइट की व्यवस्था, पानी की व्यवस्था, रोड की व्यवस्था, शिक्षा की व्यवस्था, कोई व्यवस्था नहीं है सर, बिल्कुल नहीं, कोई व्यवस्था नहीं। ना यहाँ के लोग जागरूक हुए और ना लड़ना चाहते हैं। बच्चे हैं, छोटे बच्चे हैं जो अभी तक पता नहीं 1950 में जी रहे हैं। उन्हें ना कोई प्रोग्राम, ना कोई सीरियल, देश में क्या हो रहा है, कौन हमारा क्या है, कौन क्या है, कोई पता नहीं है किसी को। तो क्या व्यवस्था है हमारी सर? हम लोग आज तक भी बहुत पीछे जी रहे हैं।
अंधेरे में पल रहा दरड़ा गांव का बचपन देश की व्यवस्था और राजनीतिक प्रतिनिधियों से सवाल कर रहा है कि कब होगा उनके गांव का विद्युतीकरण। यदि आप चाहते हैं कि इस गांव का विद्युतीकरण हो तो कृपया फोन करें उक्त नंबर पे। IndiaUnheard के लिए uttarakhand जनपद बागेश्वर के दरड़ा गांव से मैं Vipin Joshi.